आप यहां देख सकते हैं हमेने कुछ पटेटों खलेट करके रखे हुए इन्हें ग्रोह करने के लिए और इसमें कितने अच्छे अंकुरण भी निकले हुए इस तरह के अंकुरण सर्दियां के मासा में आम तरफ पर देखने को मिलते हैं और इससे हम इजली ग्रोह कर सकते हैं किसी प्लेस्टिक बेग में या जमीन पर इस तरीके के बैग में हम लोग आलो को इजली उगा सकते हैं मैं इसी बैग में भी आलको ब्रो करने वाला हूं इसको अंदर से उल्टा करते हैं नीचे चेट कर देंगे पानी जाने के लिए इनमें मैंने दोनों तरफ से तीन-तीन चेट कर दे हैं यहाँ पर हमने 50% नॉर्मल सॉयल ली है यह बहुत वालकी मिट्टी और बुरबुरी मिट्टी इस तरीकी मिट्टी आलो को ग्रो करने के लिए बहुत जरूरी है और यहाँ पर 40% पुर्मी कंपोस्ट और थोड़ी सी ग इसका सॉयल मिक्सर बनाएंगे और इस में हमो पोटेटो को ग्रो करेंगाै करमाने इस मेथ मैं कंपोस्ट रखेंगाए भी मिक्स की वही इसमें अब इसमें हम लोग कालो को ग्रो करेंगे इस कि आप यसे ही रख दिए और इस पे ऐप तो दीस has उसी मिट्टी को उपह से य डाल दी जाएंगे अब इसमें पाने डालेंगे और इसकी उकराम में तोड़ी सा और कंपोस्ट डाल दे जब इसके अंकुरान बड़े होकर जब ग्रो कने लगेंगे तब हम इसको खुल के इसमें सेड से और सोयल बर देंगे इसमें बेहामलवाल लगाएंगे अब रालेंगे जब प्रूश जो भी जब डड़ा झाया झाया झाल जब इसके और में उाल उपतो प्रूश प्रूश जाल याल जब व्रूश प्रूश झाल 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 झाल